Hello friends, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम colour paper से फ्लावर बनाने वाले हैं। तो इसके लिए हमें colour paper चाहिए और ये paper cutter, अगर paper cutter नहीं है तो आप लोग कैंची की सहायता से इसे काट सकते हैं। तो इस तरीके से मैं इसके दो पार्ट्स कर लूँगी और एक से हम इस तरीके से पेन की सहायता से भी आप कर सकते हैं या लकड़ी की सहायता से। इस तरह आप लोग गोल गोल करके इसे इसमें फेविकॉल लगा करके इसे चिपका लीजिए। इसके बाद हम इसे पत्ती बनाएंगे तो हम इसे पत्ती की शेप में काट लेंगे। आप लोग चाहें तो इसे पतला भी काट सकते हैं। मैं इसी तरीके से इसे रखूँगी। ये इस तरीके से हम इसे करेंगे। तो ये दूसरा भी हमने काट लिया है। तो ये देखिए इस तरीके से, और मैं ये पिंक कलर का पेपर लूँगी और इसे बीच से काट लूँगी इस तरीके से। तो इसके बाद मैं जो पहला वाला पार्ट है उसे इस तरीके से बीच से मोड़ लूँगी, ये इस तरीके से। उसके बाद मैं इसमें पेंसिल का निशान लगा लूँगी स्केल की सहायता से। और जहाँ पे हमने पेंसिल का निशान लगाया है ना, तो वहीं तक के हमें काटना है। और ये देखिए जहाँ से हमने फोल्ड किया है वहीं से काटना है। जो खुला वाला भाग है वहाँ से बिल्कुल भी नहीं काटना है, नहीं तो ये पूरा फ्लावर जो है बन नहीं पाएगा। ये बनने के बाद बहुत सुंदर दिखता है। और पिछले video में मैंने Flower Pot जो बनाया है मिरर से, तो उसी में मैंने ये फ्लावर लगा करके आपको दिखाए थे। तो इस तरीके से हम फ्लावर बना सकते हैं। पेपर को बहुत सावधानी से काटना है, अगर ये कट जाएगा ज़्यादा तो फिर फ्लावर बन नहीं पाएगा। तो आप लोग को ध्यान से इसे काटना है इस तरीके से। तो ये हमारा कट चुका है। इसके बाद हम इसे एक स्केल की सहायता से बीच में स्केल रख देंगे, उसके बाद इसे फोल्ड करेंगे। इससे क्या होता है, आप लोग आसानी से इसे चिपका सकते हैं। इस तरीके से आप फेविकॉल ले सकते हैं और इसे चिपका सकते हैं। ये देखिए कितनी आसानी से ये चिपक गया है। तो ये इस तरीके से आप लोग को चिपका लेना है। उसके बाद जो हमने पहले बनाया था ग्रीन कलर से, इसको हम चिपका देंगे इस तरीके से। आप लोग को आराम से इसे मोड़ते जाना है। तो इस तरीके से आप लोग करते जाइए। तो ये फ्लावर देखिए बन गया है। अब इसके बाद हम ये जो पत्ती बनाए थे हमने, इसे हम चिपका देंगे इस तरीके से और पेंसिल से इसे इस तरीके से मोड़ देंगे। तो ये क्या है, एक पत्ती का शेप ले लेगा। तो इस तरीके से आप लोग को फ्लावर बनाना है। मैंने ये बहुत सारे फ्लावर बनाए हैं। तो ये देखिए अलग-अलग कलर्स के आप लोग कर सकते हैं। और ये जो गेहूं की डंडियाँ आती है ना जो, तो उसी का मैंने इसमें यूज़ किया है। इसमें हम बहुत अच्छे से इसका यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से। और ये मैंने ये एक मेरे पास Bottle रखी थी plastic की, इससे मैंने डेकोरेट कर दिया है। तो आगे video में देखिए ज़रूर, क्योंकि मैंने ये आगे बताया है किस तरीके से मैंने इसे बनाया है। तो video को पूरा प्लीज़ देखिए और आप लोग भी घर पे इसे ज़रूर ट्राई करिए, ये बहुत अच्छा दिखता है। तो ये इस तरीके से हम इसे डेकोरेट कर सकते हैं और अपने घर को और भी सुंदर बना सकते हैं। ये देखिए बनने के बाद कितना सुंदर लगता है। तो आप लोग इसे ज़रूर बनाइए।
ये कितने सुंदर फ्लावर लग रहे हैं। तो ये मैंने एक बॉटल ले ली है जो मैंने दिखाया है आगे। तो इस तरीके से मैंने इसमें cello tape ले लिया है और फिर इसमें चिपका दिया। ये दिखेगा नहीं, पर मैंने इसमें चिपका दिया है ताकि हम जो कलर करें, जो कलर है वो बहुत अच्छे से हम इसमें पेंट कर सकें। तो इस तरीके से मैं इसे कर दूंगी। तो ये क्या है, हमारा बहुत अच्छे से Flower Pot बन जाएगा। इसमें हम बहुत अच्छे अच्छे फ्लावर्स रख सकते हैं। ये बनने के बाद बहुत सुंदर दिखता है। आप लोग ने आगे वीडियो में देखा ही है। तो इस तरीके से हम बना सकते हैं और जो वेस्ट चीज़ है हमारे पास उसका यूज़ कर सकते हैं। तो इस टाइप की खाली बॉटल हर किसी के घर में रहती है, तो इसका हम यूज़ अच्छे से कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमें इसे पेंट कर लेना है। मैंने बाद में इसे ग्रीन कलर से भी पेंट कर दिया था क्योंकि वाइट मुझे उतना अच्छा लगा नहीं, उतना उभर के नहीं आ रहा था, तो मैंने इसमें इसके ऊपर से ही ग्रीन कलर कर दिया, वो वीडियो बन नहीं पाया। तो इस तरीके से आप लोग को करना है। तो उसके बाद जब हम cello tape को निकालते हैं तो उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अगर कलर एक दूसरे के ऊपर भी आ जाता है तो cello tape निकल जाता है और फिर वो कलर जो है वो छूट जाता है, उसी में रह जाता है जो cello tape है ना उसी में। तो ये देखिए, ये मैंने इस तरीके से cello tape को निकाल लूँगी। तो अगर मेरा वीडियो आप लोग को पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट ज़रूर करें कि आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा। तो आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई करें। मैं जो भी बनाती हूँ आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करती हूँ।